Welcome to barun maths online class. मैं अपने इस चैनल पर बीटेक, बीएससी, बी फार्मेसी, नेट और गेट के वीडियो अपलोड करता हूं। आज बीएससी और बीटेक के लिए एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Cauchy root test. सीरीज़ का जो convergence है, डाइवर्जेंस अपन कैसे चेक करेंगे, उसका एक टेस्ट है Cauchy root test. इसमें क्या है, इसका वर्किंग मेथड क्या है। सपोज कीजिए कि यू एन जो है पॉजिटिव टर्म सीरीज़ है एक, है ना। ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है, इसको पता लगाने के लिए अपन क्या करते हैं, सबसे पहले जो भी सीरीज़ आपको दिया रहेगा इसका एन एनथ टर्म निकालते हैं। फिर क्या करते हैं, limit n tends to infinity U n to the power one by n की इसकी वैल्यू निकालते हैं। जो भी अपने को सीरीज़ दिया रहेगा सीरीज़ का एनथ टर्म निकालेंगे। एनथ टर्म निकालने के बाद उसको क्या करेंगे, limit n tends to infinity U n whole to the power one by n निकालते हैं। इसका रिजल्ट देखते हैं। इसका रिजल्ट मान लीजिए एल आया, तो यदि L is less than one है तो ये कन्वर्जेंट होगा, यदि L is greater than one होगा तो डाइवर्जेंट होगा। जैसा डी अलम्बर्ट RatioTest में होता था सेम वैसा ही है। और यहाँ पास if L equals to one रहे तो टेस्ट फेल हो जाएगा। तो ये वाला सीरीज, ये वाला आ, जो Cauchy root test है कब लेते हैं, जब क्वेश्चन में पावर के फॉर्म में दिया रहे, होल टू द पावर के फॉर्म में दिया रहे, तब अपने को उस समय Cauchy root test लगाना पड़ता है। देखते हैं कि इसके क्वेश्चन कैसे कैसे हैं। क्वेश्चन से ही अपने को समझ में आ जाएगा कि कहाँ पास अपने को डी अलम्बर्ट RatioTest लगाना है, कहाँ पास Cauchy root test लगाना है। चलिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ले करके देखते हैं। देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Test the convergence of series two square upon one का square minus two by one whole to the power minus one, three to the power three, two to the power three minus three by two whole to the power minus two, four to the power four, three to the power four minus four by three whole to the power minus three and so on. ये जो सीरीज़ दिया हुआ है ये convergence है या डाइवर्जेंस है, इसको अपने को पता लगाना है। सब पावर में है देखिए, तो यहाँ पास अपने को Cauchy root test ही लगाना चाहिए क्योंकि ये सब पावर में है, है ना। तो इसका सॉल्यूशन अपन कैसे निकालते हैं, सबसे पहले इसका अपन एनथ टर्म निकालेंगे, यू एन एनथ टर्म निकालेंगे। देखिए एनथ टर्म कैसे निकालते हैं, पहले इसको देखिए। एनथ टर्म निकालने के लिए आप ये फॉलो फॉर्मूला याद रखिए, एलेवेंथ क्लास में है, a plus n minus one into d. ये क्या है, टू टू, ये देखो फर्स्ट टर्म का निकाल रहे two three four, two three four and so on. तो यहाँ पास फर्स्ट टर्म क्या है, a, a equals to two plus n minus one, common difference कितना है वन का, तो ये जाएगा two plus n minus one, तो ये कितना निकलेगा एन प्लस वन। तो इसका क्या निकलेगा nth term n plus one whole to the power, ये भी सेम है, देखिए टू है थ्री है फोर है, टू है थ्री है फोर है, इसका एन टर्म क्या निकलेगा, ये भी एन प्लस वन ही निकलेगा, ठीक है। अब देखिए इसका एन टर्म क्या निकलेगा, ये है वन है टू है थ्री है, तो यहाँ पास क्या निकलेगा नीचे में ये वन टू थ्री, तो यहाँ ये एन रहेगा, ठीक है। यहाँ two three four, two three four का एन टर्म मैं निकाला हूँ, तो ये क्या निकलेगा n plus one minus two two three four, two three four का एन टर्म क्या निकलेगा एन प्लस वन, और यहाँ क्या है वन टू थ्री, तो ये क्या निकलेगा एन, ठीक है। और पूरे का पावर क्या हो जाएगा, ये पूरे का power minus one minus two minus three, ये माइनस एन ऐसा हो जाएगा। इसका एन टर्म ये रहेगा। मेरे ख्याल से आपको एन टर्म निकालने आ, आना चाहिए और आप समझ में भी आ गया होगा। ये एलेवेंथ का फॉर्मूला है एन टर्म निकालने का, आप इसको देख भी सकते हैं, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिए। बाई Cauchy root Test से क्या होगा, by Cauchy, Cauchy's root test अपने को क्या करना है, limit n tends to infinity u n to the power one by n, ये निकालना है। तो ये हो जाएगा limit n tends to infinity u n अपने पास ये है n plus one upon n to the power n plus one, इसका power n plus one minus n plus one by n और whole to the power minus n, और इसका पावर में है क्या, ये वाली वन बाई एन, ये रहेगा वन बाई एन। तो one by n, one by n ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा देखिए, limit n tends to infinity ये रहेगा n plus one to the power n plus one upon n to the power n plus one minus n plus one upon n whole to the power n, n cancel हो गया माइनस वन। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे अपन, देखिए कैसे सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये क्या हो जाएगा, limit n tends to infinity, यहाँ से मैं कॉमन लेता हूँ n to the power n plus one, हो जाएगा n to the power n plus one को कॉमन लिया तो यहाँ बच गया one plus one by n to the power n plus one, और डिनोमिनेटर में n to the power n plus one minus, यहाँ से n को कॉमन लिया, n one plus one by n आ जाएगा ये, और डिनोमिनेटर में n है, ये देखिए क्लियर हुआ। और यहाँ से इसका पावर में माइनस वन है, ठीक है। अब ये क्या है, n plus one, n plus one ये कैंसिल हो गया, ये n, ये n कैंसिल हो गया, put n equals to infinity, तो one by infinity equals to zero हो जाएगा। तो आपको limit n tends to infinity u n whole to the power one by n का रिजल्ट जो मिलेगा, ये क्या मिलेगा, देखिए ये हो गया वन, ये हो गया जीरो, और ये one plus one by n to the power, ये हो गया n plus one minus one plus one by n, ये और इसका पावर माइनस वन, ठीक है। यहाँ है limit n tends to infinity, ठीक है। अभी इन्फिनिटिव रखेंगे, एक मिनट, यहाँ नहीं रखते, यहाँ रखेंगे। यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, limit n tends to infinity, यहाँ से one plus one by n को मैं कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, और अंदर में बचेगा one plus one by n minus one और ये टू द पावर वन, यहाँ एन बचेगा, ठीक है। ये one plus one by n यहाँ से कॉमन आ गया, और अपन जानते हैं limit n tends to infinity one plus one by n whole to the power n equals to e होता है, इसकी वैल्यू ई होता है ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा आप देखिए, करते हैं पुट N equals to infinity, तो ये क्या हो जाएगा, limit n tends to infinity u n whole to the power one by n that is equals to, ये यहाँ पास इन्फिनिटिव रखेंगे तो ये वन बाई इन्फिनिटिव जीरो, ये हो जाएगा वन, वन इंटू समथिंग, मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये हो जाएगा ई, ये हो जाएगा माइनस वन ई, इसकी वैल्यू है ई, ये हो गया minus one whole to the power minus one, ये हो जाएगा one upon e minus one. E की वैल्यू जो होता है two point seven one eight के बराबर में होता है। तो इसको यदि आप सॉल्व करेंगे तो one upon e to the power minus one की जो वैल्यू है वन से लेस आएगी। So by Cauchy root test, Cauchy's root test ये क्या आ जाएगा, series u n is convergent, series जो होगी वो कन्वर्जेंट। मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया होगा। यदि कोई प्रॉब्लम हो इसमें तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे। Thank you, thank you very much.